Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस। हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है प्रोबेबिलिटी। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, assuming assume for simplicity that N people all born in April, a month of thirty days, are collected in a room. Consider the event of at least two people in the room being born on the same date of the month. ठीक है, तो उनका बर्थ अप्रैल में है और उनका बर्थ डेट फिर सेम है। ठीक है, एटलीस्ट दो लोगों का ऐसा इवेंट हमने कंसीडर किया है। Even different year, year matter नहीं करता ना, हमें सिर्फ अप्रैल वाले इकट्ठे किए हैं। What is the smallest n so that probability of this event exceed point five? कि दो लोगों, एटलीस्ट दो लोगों का बर्थडे सेम डेट पे होने की प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव से बढ़ जाए, ऐसे कितने हम लोग मिनिमम इकट्ठे करें। ठीक है, अब एक चीज देखो, अगर मान लो मिनिमम दो लोग तो होने चाहिए, मिनिमम अगर दो लोग लेंगे तब बहुत कम प्रोबेबिलिटी होगी कि दोनों का बर्थडे सेम डेट आए, बट जैसे जैसे लोग बढ़ते जाएँगे उतनी ज्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ती जाएगी। ठीक है, तो अगर देखा जाए हमें स्मॉलेस्ट नंबर से चेक करना पड़ेगा बड़े नंबर तक जाते आते। ठीक है, एक नंबर ऐसा आएगा जहां पे प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव से ज्यादा होगी, उसके बाद प्रोबेबिलिटी बढ़ती जाएगी। अगर एक रूम में सौ लोग हों फिर तो मतलब सॉरी, अगर हम बात करें थर्टी, थर्टी लोग हों तब हम कह सकते हैं कि सबका बर्थडे कि एक एक तारीख को आ गया, तब तक प्रोबेबिलिटी वन तक नहीं है। थर्टी वन होते ही प्रोबेबिलिटी वन हो जाएगी। ठीक है, तो हमें वो स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है। तो अब हम ई इवेंट मान लो कि क्या है, at least two people have same date of birth. ठीक है, ओनली डेट की बात हो रही है अप्रैल में। इसका उल्टा इवेंट क्या हो जाएगा, देखो ई बार क्या होगा अगर देखा जाए। ठीक है, इसका कौन ई बार हो जाएगा कि किसी का बर्थडे भी सेम डेट पे नहीं है। ठीक है, एटलीस्ट टू यानी दो तीन चार का हो सकता है। ठीक है, no one has same date of birth, कि सब लोग अलग अलग तारीख को पैदा हुए। ठीक है, तो मुझे बोला है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ई जो है वो ग्रेटर देन पॉइंट फाइव कब होगी, यानी one minus P E bar greater than point five, तो पी ई बार उधर चला गया, ये लेस देन पॉइंट फाइव है ना, वन माइनस पॉइंट फाइव। ठीक है, तो आ, हमें एक एन ऐसा नंबर चाहिए जब किसी भी दो लोगों का बर्थडे सेम डेट ना हो। ठीक है, तो अब देखो ये कैसे आएगा।
प्रोबेबिलिटी ऑफ ई बार, ठीक है। अब देखो अगर मान लो एन लोग हैं, ठीक है, पहले बंदे का बर्थ डेट कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए फेवरेबल सारे दिन है out of thirty, thirty out of thirty, ठीक है। बट पहले दूसरे के लिए एक दिन कम हो गया, अगर मान लो किसी का बर्थडे दो अप्रैल को है तो सेकंड पर्सन का बर्थडे सेकंड को नहीं होना चाहिए ताकि हम सेम डेट पे ना हो, ठीक है। तो सेकंड के लिए फेवरेबल के डेज ओनली ट्वेंटी नाइन हो गया आउट ऑफ थर्टी। अब दो डेट फिक्स हो गई, तीसरे बंदे के लिए अट्ठाईस हो गया, ठीक है। अब तो ये चलता हुआ जाएगा। अब एक्चुअली इसका कुछ आगे फॉर्मूला नहीं है, हमें मैन्युअली देखना पड़ेगा, ठीक है, कि पुट करके कि मल्टीप्लाई खुद ही करना पड़ेगा। अब अगर जनरल फॉर्मूला बनाओ, देखो यहाँ पे क्या आएगा, थर्टी माइनस क्या आएगा, एन माइनस वन, अगर देखा जाए तो, ठीक है, क्योंकि पहले पर्सन के लिए क्या था, एन की वैल्यू वन है अगर, तो one minus one zero, thirty minus zero thirty. N की वैल्यू अगर टू है, दो पर्सन है, तो two minus one, thirty minus one twenty nine, up to nth person के लिए कितने दिन बचेंगे, इतने, thirty minus n minus one, ठीक है। तो ये एक जनरल फॉर्मूला बन जाएगा। और ये बेसिकली अगर देखा जाए, इसको आप करते हो जाओगे अगर, ये मेरे हिसाब से थर्टी फैक्टोरियल है ना, ऊपर जाके थर्टी, आगे जाके तो वन हो जाएगा, ठीक है, वन बाय थर्टी आ जाएगा, ठीक है, थर्टी फैक्टोरियल और नीचे, और मुझे क्या करना पड़ेगा आगे multiply, thirty minus n, thirty minus n plus one, thirty minus n plus two, तो नीचे थर्टी माइनस एन फैक्टोरियल, ठीक है। और ये थर्टी कितनी बार आ जाएगा, ये one two three up to n times है, तो थर्टी की पावर एन टाइम्स, ठीक है। या तो आप इसी में पुट कर लो एन की वैल्यू बार बार, ठीक है। और आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, मिनिमम नंबर से, सेवन से स्टार्ट करना है, फिर फिफ्टीन, फिर सिक्सटीन, ठीक है। तो देखो अगर मान लो एन की वैल्यू सेवन है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई बार क्या आएगी, ये पॉइंट फाइव से लेस देन होनी चाहिए, ठीक है। तो thirty by thirty, twenty nine by thirty, twenty eight by thirty, twenty seven by thirty, twenty six by thirty, twenty five by thirty, एक दो तीन, और ट्वेंटी फोर बाय थर्टी, ठीक है। तो इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे ये आएगा थर्टी, Thirty into twenty nine into twenty eight into twenty seven into twenty six into twenty five into twenty four और डिवाइड बाय थर्टी, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, ये आ जाएगा zero point four six nine one, ठीक है। तो यही सेटिस्फाई कर जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है। एक ये तरीका है। अब बड़े नंबर के लिए आई थिंक यहाँ तक तो पहुँचना ही पड़ेगा, ठीक है। इसको फिर बता देता हूँ कैसे आएगा ये, कि जैसे <clears throat> यहाँ हमारे पास thirty into twenty nine into twenty eight up to क्या है, thirty minus N minus one, ठीक है। अगर मैं ऊपर मल्टीप्लाई करूँ, आगे नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, थर्टी माइनस एन, फिर आगे thirty minus N plus one, आगे जाते जाते वन आएगा ना एटलीस्ट, लास्ट में जो टर्म आएगी वन बाय थर्टी आएगी, और ये चीज जो मैं मल्टीप्लाई की है वही मैं डिवाइड भी करूँगा, thirty minus N, thirty minus N plus one, thirty minus N plus two, up to जाते जाते वन। तो ये क्या हो जाएगा, वन से लेके थर्टी तक का मल्टीप्लाई, ठीक है, तो वो थर्टी फैक्टोरियल आ गया। ये वन से लेके थर्टी माइनस एन तक का मल्टीप्लाई, ठीक है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर, तो वो थर्टी माइनस एन फैक्टोरियल आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से लिखा है। तो विदाउट कैलकुलेटर तो आई थिंक ये थोड़ा मुश्किल ही है, और फिर इस क्वेश्चन में अगर सेवन से हो रहा तो आई थिंक ठीक है, अगर हमें बाकी ऑप्शन ट्राई करने पड़ते थोड़ा सा दिक्कत तो करता है ना, और वैसे भी है कि ओनली GATE में ही हो सकता है, बाकी एग्जाम से तो मुश्किल है, ठीक है। बस आपको ये ध्यान होना चाहिए कि जैसे जैसे ज्यादा लोग होंगे वैसे वैसे प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी, ताकि हमें याद पता चले कि हाँ सेवन से स्टार्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। An unbalanced dice with six faces number one to six is thrown. Probability that face value is odd is 90% of the probability that face value is even. Probability of getting an even number face is same. If probability that face is even, given that it is greater than 3 is 0.75, then the probability that face value exceed 3 is। देखो क्या होगा कि जो प्रोबेबिलिटी है ऑड आने की वो कितना है, नाइन्टी परसेंट यानी पॉइंट नाइन है प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन आने की, ठीक है। अब हमें पता है probability of odd plus probability of even, या तो ऑड आएगा या इवन आएगा, उसकी टोटल तो वन होगी। अब ये हो गया पॉइंट नाइन टाइम्स क्या है probability of even, probability of even, तो ये आ जाएगा one point nine probability of even one, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन क्या आ जाएगा वन बाय वन पॉइंट नाइन यानी टेन बाय नाइनटीन। तो सिमिलरली ऑड आने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी नाइन बाय नाइनटीन, ठीक है, दोनों का सम वन हो जाएगा। अब हमें पता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ सारे इवन नंबर आने की इक्वल है, probability of getting any even number face equal, चाहे टू आने की प्रोबेबिलिटी, फोर आने की प्रोबेबिलिटी, सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी सेम है।
ठीक है, और इन सबका सम से ही बनती है, इसको मैं एक्स लिख लेता हूँ, प्रोबेबिलिटी इवन आने की, ठीक है। तो ये थ्री एक्स हो गया, ये हो गया टेन बाय नाइनटीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई टेन बाय फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब ये है इवन आने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है, सॉरी टू आने की प्रोबेबिलिटी, थ्री आने की, टू आने की, फोर आने की, सिक्स आने की, इवन नंबर आने की टेन बाय नाइनटीन है। अब हमें क्या बोला गया है कि गिवन क्या है, if probability that face is even, अगर प्रोबेबिलिटी है कि फेस इवन है, ठीक है, गिवन that, given है क्या है, फेस जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन थ्री है, तो ग्रेटर देन थ्री मैं ऐसे लिख देता हूँ आर ग्रेटर देन थ्री, ठीक है। इसका मतलब क्या है, probability even intersection R greater than three, कि इवन भी है और ग्रेटर देन थ्री भी है, probability R greater than three, ठीक है। हमसे पूछा क्या है, then the probability that face value exceed three, exceed three यानी इसकी बात की गई है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि इवन भी है और थ्री से बड़ा भी है, इट मीन्स फोर और सिक्स की बात कर रहे हैं, तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि probability of four plus probability of six और यहाँ probability of greater than three, तो probability of R greater than three is equal to, ठीक है, ये इसको नीचे ले जाओ, इसको यहाँ पे ले आओ, probability of four, probability of six, इसको एक्स प्लस एक्स लिख लेता हूँ, और इसको डायरेक्टली इससे मल्टीप्लाई करके पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, तो divide by point seven five, तो two x by point seven five, two x क्या है, एक्स की value ten by fifty seven, point seven five यानी seventy five by hundred, three four, eighty divide by सात इक्कीस पाँच से पंद्रह, eighty divide by one seven one, ठीक है, एट्टी डिवाइड बाय तो आ जाएगा zero point four six seven eight, ठीक है, ठीक है, क्या आ जाएगी प्रोबेबिलिटी। ये क्वेश्चन थोड़ा ठीक है अगर देखा जाए जितने हमने अभी तक क्वेश्चंस किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a box contain four white balls and three red balls, in the succession two balls are randomly selected, ठीक है, सक्सेशन मतलब एक एक करके निकाली हमने। Remove from the box, given that first remove ball is white, given है हमारे पास कि पहली बॉल व्हाइट निकली है, probability that second remove ball is red, अगर गिवन है हमारे पास, हमारे पास बॉल निकाल ली और हमारे सामने है कि हाँ व्हाइट है, उसके बाद सेकंड बॉल रेड आने की प्रोबेबिलिटी कैसे होगी। देखो अगर व्हाइट बॉल निकल गई है, टोटल सात बॉल है उसमें से चार व्हाइट है, अगर व्हाइट निकल चुकी है तो रिमेनिंग बॉल टोटल छह बची और उसमें से तीन व्हाइट है तीन रेड है, छह में से तीन व्हाइट तीन रेड है, तो उसके बाद रेड आने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू।
सीधी बात है, ठीक है, सीधा कर सकते हो इसको। अब बेस थ्योरम से भी करना चाहो तो कर सकते हो, वो खुद ट्राई करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two coins are simultaneously tossed, the probability of two head simultaneously appearing is. तो दो हेड में टोटल चार केस बने, दो दो दोनों हेड आने का ओनली एक केस होता है, तो वन बाय फोर आ जाएगा, ठीक है, ये तो बहुत सिंपल सा सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a box containing two washer, three nuts and four bolts, items are drawn from the box at random one at a time without replacement. The probability of drawing two washer first followed by three nuts and subsequently the four bolts is, ठीक है। तो बेसिकली पूछा है कि, कि पहले हमने दो वॉशर निकाले, उसके बाद तीन नट्स, फिर उसके बाद चार बोल्ट, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ठीक है। तो जो भी हमारी प्रोबेबिलिटी रिक्वायर, देखो पहला वॉशर आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, total two three five plus, five plus four nine है, तो पहला वॉशर आने की probability two by nine into second की होगी वन बाई एट। इसके बाद दो वॉशर निकल चुके हैं, अब थ्री नट्स थ्री बोल्ट बचे हैं, तो उसके बाद नट आने की प्रोबेबिलिटी पहला थ्री बाई सेवन, दूसरा नट आने की probability three by six, two by six, फिर वन बाई फाइव। उसके बाद अगर मान लो टू वॉशर थ्री नट्स निकल चुके हैं, उसके बाद बोल्ट आने की प्रोबेबिलिटी तो वन ही होगी ना सारी, तो अगर देखा जाए four by four three by three, क्योंकि उसके बाद तो बोल्ट ही निकलेंगे, उसमें तो प्रोबेबिलिटी का मतलब ही नहीं है, वन ही है उन सबकी, ठीक है, तो कट के वन ही आ गया, तो ये तो सब कट ही जाएगा, तो three into two six, two four ज़ा एट, ठीक है, तो ऊपर तो वन ही बचा है, वन डिवाइडेड बाय क्या बचा नाइन सेवन सिक्सटी थ्री और इसका होगा twenty, sixty three into twenty, sixty three into two one twenty six और एक जीरो, ऑप्शन सी, ठीक है। तो ये तो पहले दो सवाल अच्छे थे, उसके बाद तीन सवाल तो सिंपल ही थे। तो इसी के साथ पांच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियोस को सीखा हो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.